नमस्कार, आप देख रहे हैं biz Tak, मैं हूं आपके साथ अरुणिमा द्विवेदी और मेरे साथ इस समय मौजूद हैं प्रवीण शर्मा जी। बात आज करेंगे Hindenburg Report की। Hindenburg Report जिसने एक बार फिर से तहलका मचा दिया है। इस बार जो Hindenburg Report आई तो मामला एक बार फिर से Adani Group को लेकर के गर्मा गया और Adani Group को लेकर के मामला ऐसा गरमाया कि उसकी पूरी आंच Madhabi Puri Buch पर पहुंच गई, यानी SEBI चेयरपर्सन तक पहुंच गई। क्या ये पूरा मामला, जो आरोप लगे हैं वो हम आपको सिलसिलेवार तरीके से समझा रहे हैं, लेकिन ये सभी आरोप जो हिंडनबर्ग की अभी ताजा रिसर्च रिपोर्ट में Madhabi Puri Buch और उनके पति धवल बुच पर लगाए गए, उसमें एक बड़ा नाम सामने आया और वो है Agora Advisory का। Agora Advisory से जुड़ा ये पूरा मामला क्या है, कैसे इसका कनेक्शन बैठ रहा है अडानी के साथ और Madhabi Puri Buch और उनके पति धवल बुच के साथ, ये सब कुछ प्रवीण जी से समझेंगे। शुरुआत करते हैं कि सर आखिर एडवाइजरी का ये जो है Agora Advisory का मामला, ये क्या है पूरा मामला, कहां से आ गया ये हिंडनबर्ग की रिसर्च रिपोर्ट में नाम और कैसे जुड़ गया अडानी से कनेक्शन?
हम्म, हम्म। बिल्कुल, देखिए जो हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट लेटेस्ट आई है दस तारीख को, उसमें जो तीन बड़े आरोप लगाए गए हैं उसमें एक आरोप है Agora Advisory फर्म है, Agora Advisory private limited, उससे जुड़ा हुआ है।
हम्म। हम्म।
उससे किस तरह से SEBI चेयरपर्सन Madhabi Puri Buch और उनके पति एसोसिएटेड हैं धवल बुच, वो एक आरोप लगाया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें यह कहा गया है कि जो Madhabi Puri Buch की जो कमाई है, उनको जो सैलरी है, उससे साढ़े चार गुना ज़्यादा उनको इस एडवाइजरी, इस कंसल्टेंसी फर्म के जरिए उनको कमाई हुई है।
हम्म। जी।
बताया यह गया है कि उनको दो करोड़ रुपए का जो दो करोड़ रुपए की अर्निंग यहाँ से हुई है, जबकि जो कि उनकी जो सैलरी है चेयरपर्सन रहते हुए उससे साढ़े चार गुना ज़्यादा है।
हम्म। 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 गुना ज्यादा है। जी।
ये एक बड़ी बात इसमें आई है।
जी।
Agora Advisory को लेके जो आरोप लगाया गया है वो ये है कि इस कंपनी की नींव मई 2013 में पड़ी और इसमें 99% स्टेक अभी भी Madhabi Puri Buch के पास है, जबकि इस कंपनी के director हैं वो इनके पति धवल बुच हैं।
हम्म। पूरी बुच का है। जी। जी। जी।
ये बात है। 2022 का जो फिस्कल ईयर 2022 है उसमें इस कंपनी की जो अर्निंग है या जो रेवेन्यू है वो दो लाख इकसठ हज़ार रुपए डॉलर, माफ़ कीजिए, डॉलर बताई गई है, जो कि उनकी कमाई से जब तब वो जब होल टाइम director थी सेबी की, होल टाइम मेंबर थी, तब उसके मुकाबले उनसे काफ़ी ज़्यादा उसकी कंसल्टेंसी से कमाई हुई है।
जी। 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 हम्म। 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 मेंबर थी, जी।
तो ये एक इसमें बात कही गई है।
जी। हम्म।
इसके अलावा वो एक सिंगापुर की फर्म जो है कंसल्टेंसी फर्म, उसमें भी वो उस, उससे भी वो जुड़ी हुई हैं, ये भी बात आई है।
जी।
अप्रैल 2017 से 2022 तक वे इस कंपनी में भी रही हैं।
हम्म। तो आ, रिसर्च रिपोर्ट में माधबी पुरी बुच को टारगेट यहाँ पर किया गया है। Hindenburg research report में यह भी कहा गया कि Agora Advisory में उनके पति director हैं, यानी धवल बुच director हैं और माधबी पुरी बुच के पास 99 परसेंट स्टेक है और काफी मुनाफा होने की भी बात कही गई। उनकी सैलरी से, से बतौर सेबी चेयरपर्सन साढ़े जो सैलरी उन्हें मिलती है उससे साढ़े चार गुना ज्यादा मुनाफा उन्हें Agora Advisory से हो रहा है। इसको डिस्क्लोज ना करने की बात रिसर्च रिपोर्ट में कही गई है सर।
बिल्कुल।
लेकिन एक और इन्वेस्टमेंट है जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे थे अभी ऑफ कैमरा, उसके बारे में भी हमारे निवेशकों को बताएं कि आखिर Hindenburg research report में ये कौन सा इन्वेस्टमेंट है जिसके बारे में बात की गई।
हम्म हम्म। नहीं, इसमें जो सिंगापुर की एक consulting firm है अगोरा पार्टनर्स, इसमें भी माधबी पुरी बुच का बुच ओनर रही हैं।
जी जी।
जो बात जो आरोप लगाया गया है, इसमें कहा गया है कि अप्रैल 2017 से मार्च 2022 तक वो इसकी ओनर रही हैं और उसके बाद इन्होंने इस कंपनी की ओनरशिप अपने पति को ट्रांसफ़र कर दी।
हम्म हम्म। जी। ट्रांसफर जी।
एक मार्च 2022 से माधबी पुरी बुच सेबी की चेयरपर्सन बनी है और उसके बाद उन्होंने चुपके से ये जो आरोप लगाया गया है इसमें रिपोर्ट में, चुपके से इसके पूरे 100 परसेंट शेयर अपने पति को ट्रांसफ़र कर दिए।
जी। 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 जी।
तो ये इसमें एक बड़ी बड़ी बात कही गई है।
जी। तो इन्वेस्टमेंट डिस्क्लोज ना करने को लेकर बड़ा आरोप है इस समय माधबी पुरी बुच के ऊपर Hindenburg Research की तरफ से। जो रिपोर्ट दी गई उसमें यह बताया जा रहा है कि एक तो अडानी से कनेक्शन, ऊपर से आपने जो बाकी ऑफशोर इन्वेस्टमेंट्स किए वो आपने डिस्क्लोज नहीं किए। तो सर यहां पर तो माधबी पुरी बुच ये भी कह रही हैं कि जब ये इन्वेस्टमेंट्स हुए तब हम एक प्राइवेट लाइफ जीते थे, मैं सेबी की चेयरपर्सन नहीं थी।
बिल्कुल।
तो क्या ये डिस्क्लोजर कितना जरूरी होता है एक प्राइवेट पर्सन की लाइफ में होना और एक सेबी चेयरपर्सन के तरीके से होना, क्या ये डिस्क्लोजर होना चाहिए था बतौर रिसर्च रिपोर्ट जो कह रही है?
नहीं देखिए, पहली बात तो ये आरोप लगाए गए हैं एक चीज है ना, हालांकि उन्होंने इसके स्क्रीनशॉट भी डाले हैं Agora Advisory में जो 99 परसेंट स्टेक Madhabi Puri Buch के पास है उसका आ, उसके स्क्रीनशॉट इस रिपोर्ट में लगाए गए हैं।
हम्म हम्म। जी जी। जी। हम्म हम्म। जी जी।
और हालांकि इन्होंने जो माधबी पुरी बुच और उनके हस्बैंड का जो बयान आया उसमें उन्होंने इन सारे आरोपों को सिरे से खारिज किया।
हम्म। खारिज कर दिया। जी।
उन्होंने कहा है कि हमारे जो अकाउंट्स हैं, जो फाइनेंशियल डीलिंग्स हैं, वो सारा सारे खुली किताब हैं, उस उसमें कोई दबी छिपी बात कुछ नहीं है।
हम्म। जी। जी।
तो एक तो उन्होंने ये बात कही है और आरोपों को खारिज किया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर ये कंसल्टेंसी फर्म जो है जिसमें उनको लंबी चौड़ी कमाई हुई है उनकी इन्वेस्टमेंट, उनका जो कंसल्टेंसी का बिजनेस है उसमें SEBI Chairman रहते हुए भी अगर उनका इन्वेस्टमेंट है तो देखने वाली बात ये ज़्यादा बड़ी है कि क्या सेबी के नॉर्म्स इस बात की इजाज़त देते हैं, एक बात है।
हम्म। जी। जी। जी।
दूसरी बात, जब अपॉइंटमेंट हुआ है उसके बाद उन्होंने अपने ये शेयरों को ट्रांसफ़र किया है अपने पति को, जो सिंगापुर वाला उनका सिंगापुर वाली जो एंटिटी है अगोरा पार्ट, पार्टनर्स की, तो क्या वो सही था या नहीं था?
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। हम्म।
क्या सरकार के पास इसके डिस्क्लोजर मुहैया कराए गए थे कि हमारा जो कंसल्टेंसी सर्विसेज है उसमें 99% स्टेक है?
जी। जी।
ये कुछ ऐसे बड़े सवाल हैं। सेबी के नियम क्या कहते हैं ये देखना होगा।
हम्म। हम्म।
ये इन सवालों के उत्तर अब जब वो अपना डिटेल्ड रिस्पॉन्स देंगी, सेबी चीफ और उनके हस्बैंड देंगे जैसा उन्होंने कहा है अपने अभी के स्टेटमेंट में, तब इन सारी चीज़ों से पर्दा फाश होने की या सारी चीज़ों पे तस्वीर साफ होने की ज़्यादा उम्मीद है।
हम्म।
और हो सकता है सरकार की तरफ से भी इस मामले में आज शाम तक कुछ बयान आए, कुछ चीज़ों को साफ किया जाए।
जी। जी, तो Agora Advisory का नाम Hindenburg Research report में आता दिखा। माधबी पुरी बुच के ऊपर ये पूरी सुई आकर अटक गई। हालांकि हर तरफ से माधबी पुरी बुच, उनके पति धवल बुच, यहां तक कि अडानी, गौतम अडानी खुद इस बात को सिरे से नकार रहे हैं कि ये जो रिसर्च रिपोर्ट में सामने आया है, इन सब बातों पर एक बयान जारी करके ये कहा गया कि ये सब कुछ बेबुनियाद है, इसका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है, इसमें फैक्चुअल, अ, कोई भी सच्चाई नहीं है। ये सब कुछ माधबी पुरी बुच, उनके पति धवल बुच और गौतम अडानी ने कहा। लेकिन Agora Advisory का जो नाम सामने आया है, ये एक बड़ा आरोप लगता दिख रहा है सेबी चेयरपर्सन पर। क्या कुछ होगा इसमें आगे, क्या एक्शंस आएंगे, तस्वीर किस तरीके की अब साफ होती नजर आएगी और इसमें आगे और क्या-क्या एक्शंस होंगे, हम सब कुछ आपको biz Tak पर कवरेज देते रहेंगे, टाइम टू टाइम देते रहेंगे। फिलहाल यही जानने वाली बात है कि माधबी पुरी बुच के ऊपर बड़े आरोप Hindenburg Research report में लगाए हैं। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ये Agora Advisory को लेकर के जितने भी, अ, आरोप आए हैं उनको एक आसान भाषा में समझाने के लिए।
Thank you.
क्या कुछ आप आने वाले समय में माधबी पुरी बुच और उनके पति धवल बुच की तरफ से कहा जाएगा, ये सब भी हम आपको बताएंगे। तब तक के लिए देखते रहिए biz Tak।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। biztak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।